अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. तो आज ये मेरी दूसरी वीडियो है। आज मैं तकरीबन बारह बजे उठी थी। उठते साथ ही मैंने अपने रूम को समेटा है। बेड पर मेरी कुछ चीज़ें थी, लैपटॉप और हैंड्स फ्री वगैरह, उसके अलावा वाटर बॉटल थी और मेरा बैग था। मैंने सबको समेटा और उसके बाद मैंने बेडशीट सेट की है। मैं यूजुअली लेट ही उठती हूँ, तो मैं फिर ये करती हूँ कि जब मैं अपने कमरे को छोड़ती हूँ तो अपने कमरे को बिल्कुल नीट करके कमरे से बाहर जाती हूँ। फ़्रेश हुई हूँ, उसके बाद मैंने kitchen की तरफ मैं गई हूँ। kitchen में थोड़ा सा काम फैला हुआ था, बर्तन वगैरह इकट्ठे हुए हुए थे, तो मैंने सबसे पहले तो बर्तन धोए हैं। बर्तन मैं धो रही थी, साथ ही साथ मैं ये सोच रही थी कि मैंने लंच क्या करना है। तो सबसे पहले मैं यही करती हूँ, अगर मैं उठी लेट हूँ तो मैं थोड़ा थोड़ा घर का काम साथ साथ निकालती हूँ और उसके साथ ही मैं बीच बीच में अपने खाने पीने का, खाना बनाना है तो वो भी साथ देख रही होती हूँ सफाइयों के साथ, या अगर मैंने कुछ खाना है तो मैं मीन वाइल सारे कामों के दौरान उनको भी कर लेती हूँ। तो बर्तन मैं धो रही थी, मुझे वैसे बर्तन धोना पसंद है, तो मुझे कहीं भी बर्तन इकट्ठे हुए मिलते हैं, मैं सबसे पहले उनको साफ़ करती हूँ, बर्तन धो देती हूँ। अब मैंने कुछ एक्स्ट्रा बर्तन वगैरह भी, ये शायद मेरा ही मसला है, मुझे होता है कि अगर मैंने kitchen में किसी ने यूज़ भी किया ना तवा और मेरे सामने भी किया और वो जा रहा है और मैंने ख़ुद कुछ बनाना है, तो मैं सबसे पहले तवे को साफ़ करूँगी और बेलन और ये जिस पर रोटी बेलते हैं उसको, चिमटे को, सबको मैं साफ़ करती हूँ। तो बर्तन मैं धो लेती हूँ आराम से। बर्तन धोकर मैं अब साथ ही इनको लगा भी दूँगी। उससे ये होता है कि kitchen जो है वो फैला हुआ नहीं लगता आपको बहुत ज़्यादा और आपका kitchen बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाता है। पहले मुझे बर्तन धोना इतना पसंद नहीं था क्योंकि मेरे नेल्स टूट जाते थे। अब मैं करती ये हूँ कि मलमल का कपड़ा रखती हूँ और उससे यूज़ करती हूँ, और अगर कहीं कोई पार्टिकल वगैरह होता है जो बहुत ज़्यादा चिपका हुआ होता है तो उसे मैं स्टील की जाली से साफ़ कर लेती हूँ। बर्तन धोने के बाद अब मैं ये अपना चूल्हा साफ़ कर रही हूँ। चूल्हे के साथ कल सीन ये हुआ था, बहुत ज़्यादा गंदा हुआ हुआ था। रात को जब मैंने दूध बॉईल किया तो वो गिर गया और उस टाइम मैं इतना ज़्यादा थकी हुई थी और मुझे आइडिया भी नहीं था क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा काम नहीं करती थी पहले, अब करना स्टार्ट किए हैं। तो वो दूध सुबह में बिल्कुल चिपक गया था चूल्हे के साथ और उसको उतारना इतना मुश्किल हो रहा था। खैर मैंने पहले साबुन लगाया, उसके बाद उसको क्लीन कर लिया। अब इसके बाद मैं काउंटर साफ़ कर रही हूँ। काउंटर वगैरह साफ़ करने के बाद अब मैं खाने की तरफ आई हूँ। तो खाने में कल रात को मैंने चने बनाए थे और साथ ही साथ मैंने अपनी कैट का जो खाना है वो भी रख दिया है, बेला उसका नाम है, और उसके लिए मैंने चिकन बॉईल किया है। साथ में अब ये कर रही हूँ कि मैंने आज आ, मेरा दिल नहीं कर रहा था, गर्मी बहुत ज़्यादा है कि मैं कोई रोटी या पराठा खाऊँ। नॉर्मल डेज़ में मैं पराठा सालन के साथ खा लेती और अंडा फ्राई कर लेती। अब फिर मैंने सोचा कि ना खाऊं, इससे बेहतर है कि मैं कुछ खा लूँ। तो मैंने अंडा उबाला है और साथ दूध बनाया है। दूध मैंने इस तरीके से बनाया कि मैं चीनी नहीं पीती हूँ दूध में, आ, मिक्स नहीं करती हूँ। मैं करती ये हूँ कि दूध लिया एक गिलास, उसमें ढेर सारी बर्फ़ डाली और थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा डाल दिया, तो वो एक फीका भी नहीं आपको लगता और बहुत मज़े का हो जाता है। बर्फ़ मैं ज़्यादा डालती हूँ, इससे होता ही है कि वो पानी वाटर इंटेक भी मेरा हो जाता है। अंडा मैंने कट कर लिया था, अब साथ में नाश्ता कर रही हूँ। ये तकरीबन दो ढाई गिलास मेरे दूध के बन गए थे और ये मैं पीऊँगी और मेरा नाश्ता कंप्लीट हो जाएगा।
इसमें यह है कि बहुत ज़्यादा हाई कैलोरी मील नहीं है और मैंने क्योंकि दो टाइम का ही मिक्स किया, ये मेरा ब्रंच था तो ठीक है ये। अब ये सामने आप देख सकते हैं बेला बैठी हुई है। बेला को मैंने आज वॉश किया है, नहलाया है, तो इसको बहुत बुरा लगता है नहाना, ये इतना ज़्यादा तंग करती है। लास्ट टाइम इसने मेरे इतने ज़्यादा अपने पंजे मारे थे। अच्छा, बड़ा ही बड़ी अजीब सी बात है कि ये नहाती है जैसे छोटे बच्चे सो जाते हैं ना उस तरह सो जाती है। फिर मैं इसको ब्रश कर रही हूँ क्योंकि इसके बाल बहुत ज़्यादा आजकल उतर रहे हैं और ख़राब हुए हैं। तो पहले तो नहाने के बाद इतनी बुरी लगती है, चिपक जाती है बिल्कुल, और अब ये थोड़ा सा सेट हुई है, लेकिन इसको सेटिस्फैक्शन नहीं होती। नहाने के बाद ये खुद को ज़्यादा साफ़ करती है नॉर्मल डे से, इसको लगता है शायद ये अब ज़्यादा गंदी हो गई है। और बेला का मूड बहुत ख़राब हो जाता है नहाने के बाद, अब ये सैड होकर ना बैठी रहेगी, इसलिए मैं अब इसको आराम आराम से प्यार प्यार से हम लोग इसको पकड़ कर ब्रश कर रहे हैं इसके बालों को, ताकि इसके बाल जो है ना वो इकट्ठे जो हो गए हैं पानी के साथ। पहले तो मैं ये करती थी कि इसको ड्रायर से ड्राई कर देती थी, लेकिन अब गर्मी बहुत ज़्यादा है तो हीट से बचाने के लिए मैं यही करती हूँ, फ़ैन ऑन कर देती हूँ, इसकी फ़र जो है ख़ुद ही ड्राई हो जाती है। अब बेला के साथ हमने किया ये हुआ है, जब हम बेला को नहलाते हैं तो बेला बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, पूरा दिन इसका मूड ऑफ रहता है। तो फिर मैं साथ ही ना ड्राई होने के बाद इसको कैट फूड डाल देती हूँ और साथ चिकन थोड़े से सूप में बनाकर, ताकि हाइड्रेटेड भी रहे। लेकिन बेला को अगर दोनों में से चूज़ करना हो तो बेला हमेशा ये अपनी कैट फूड को ही प्रेफर करती है और इसने सिर्फ खाई भी कैट फूड ही थी। मुंह लेकिन बहुत ज़्यादा बेला का बना हुआ था और मूड ख़राब में ही बेला ने सारी की सारी कैट फूड भी खा ली थी, क्योंकि इसने इसको जिस तरह से हम मुझे राइस बहुत पसंद है, बेला को अपनी कैट फूड बहुत ज़्यादा पसंद है, यानी ये पूरा दिन भी आप इसे डालते रहें और ये खाती रहेगी। और फिर भी ये ऐसे आपको देखेगी कि एक ऐसी लुक कराती है जब इसकी उस बर्तन के पास जाओ जिसमें कैट फूड है तो ये ऐसे लुक कराएगी जैसे इसको कुछ भी नहीं मिला खाने के लिए और इसे यही चाहिए। खैर, ये सारे काम करने के बाद मैं दोबारा से kitchen में गई हूँ। अब किया ये है कि आलू मेथी का सालन, जो ड्राई मेथी होती है वो डालकर आलू बॉईल करके उसका सालन बनाया है शोरबे वाला। और उसके अलावा जो चने मैंने सुबह दिखाए थे आप लोगों को, वो चने मैंने चावलों में डाल लिए हैं, क्योंकि मेरा चावल खाने का दिल कर रहा था। तो जिसने चावल खाने वो चावल खा ले, और जिसने वो आलू मेथी के सालन के साथ रोटी खानी है वो रोटी खा लेगा। मैं चावल बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ, तो मैं कोशिश यही करती हूँ जो भी चीज़ बने किसी ना किसी तरीके से उसको चावल उसके बना लूँ या उसके साथ चावल बना लूँ। तो ये मैंने एक दफ़ा ट्राई किए थे ब्लैक चनों के सालन में चावल डाल के। कुछ लोग बॉईल करके भी खाते हैं, जो मुझे पसंद नहीं है। मैं इसको जिस तरह से मटर pulao बनता है उस तरीके से बना लेती हूँ और ये बहुत मज़े के लगते हैं। एक दफ़ा तुक्के से मैंने बनाए थे और मुझे बहुत अच्छे लगे थे, तो अब उसके बाद से जब भी ये ब्लैक चनों का सालन बनता है मैं चावल इसके बना लेती हूँ नेक्स्ट टाइम एक मील के बाद। हमें चावल रेडी हो गए थे। अच्छा, मेरे से ना चावल बहुत जुड़ जाते हैं, मैं जितनी मर्ज़ी ट्राई कर लूँ चावल हमेशा मेरे चिपक जाते हैं। अब चाहे जो मर्ज़ी जिस भी क्वालिटी का चावल होगा मेरा ज़रूर चिपकेगा। अब मैं थोड़ा सा इस पर काम भी कर रही हूँ, आज भी मैंने काफ़ी देर खड़ी रही हूँ कि ये कम ये चिपके ना, लेकिन बहरहाल एट the end चावल चिपक गए थे। जायके में चावल अच्छे बने थे।
तो मैंने अब सारे काम वगैरह तकरीबन अपने कर लिए थे, सफाई भी हो गई थी। तो मैंने अब खाना लिया क्योंकि मैंने सिर्फ अंडा खाया हुआ था और दूध पिया हुआ था, बहुत ज़्यादा कैलोरीज थी नहीं और काम मेरी एक्टिविटीज़ आज बहुत ज़्यादा थी, तो इसलिए मैंने अब मैं बहुत ज़्यादा ड्रेन्ड फील कर रही थी। तो अब मैं ये चावल ले रही हूँ और साथ थोड़ा सा मैंने सालन लिया है क्योंकि मुझे ये सालन भी पसंद है, इसका जायका भी बहुत मज़े का होता है। इसमें खुश्क मेथी डलती है जिसकी वजह से इसका फ्लेवर बहुत ही मज़े का हो जाता है। तो ये मैंने लिया है और मैं थोड़ी डाइट कर रही थी, स्टिल मुझे ये था कि खाना लेकर मैंने अपने नीचे अपने रूम में जाना, तो ये ना हो मुझे दोबारा लेने आना पड़े। तो मैंने देखा कि चावल थोड़े से कम है तो मैंने मज़ीद चावल डाल लिए, हालांकि मैं डाइट पर हूँ। बहरहाल इसमें मैं ख़ुद को ये सोच के सेटिस्फाई कर लेती हूँ कि मैंने अगर डाइट कर रही हूँ तो मैंने दो मील लिए हैं, एक मील की कैलोरीज़ कम है तो कोई बात नहीं अगर एक मील मैं ज़्यादा भी खा लेती हूँ। अब मैं अपने रूम में आ गई हूँ और रूम में आने के बाद मैं netflix पर एक सीज़न देख रही हूँ, मैनिफेस्ट, और ये बहुत अच्छा सीज़न है। मैं हमेशा खाने के साथ ना कुछ ना कुछ लगा लेती हूँ, youtube पर कोई वीडियो देख लेती हूँ, कोई vlog देख लेती हूँ या फिर कोई सीज़न वगैरह या कोई मूवी देख लेती हूँ, तो उससे मुझे मज़ा आता है। मैं अपने खाने को प्रॉपर इन्जॉय करती हूँ, जितनी देर मैं खाना खा रही होती हूँ मैं रिलैक्स हो रही होती हूँ साथ कोई सीज़न वगैरह देख कर। तो आजकल मैं ये मैनिफेस्ट देख रही हूँ, ये बहुत ही अच्छा सीज़न है। इसके चार एपिसोड्स हैं और सॉरी चार सीज़न्स हैं और चारों के चारों ही बहुत इंटरेस्टिंग हैं। और अब ये आज कंप्लीट हो जाएगा, इसका लास्ट एपिसोड है, उसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। बहुत ही अच्छा है, रिकमेंडेड है, इसको देखना चाहिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। हमारे मुझे तो इससे बहुत से लेसन्स भी मिले हैं और जो मुझे मेरी एक नेचर है क्यूरोसिटी, मुझे बहुत पसंद आती है, मैं क्यूरियस नेचर की हूँ, तो फिर इसमें वो सारा वो सब कुछ है। तो मेरे लिए तो ये सीज़न बहुत ही मुझे पसंद आया। अब तक मैंने जितने भी सीज़न्स देखे हैं उनमें सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे यही सीज़न लगा है। हाँ, कुछ फ्लॉज भी थे, बहरहाल खाना मैंने खा लिया था। उसके बाद मैं थोड़ी सी skin care की तरफ आई हूँ क्योंकि घर में हूँ तो मेरी कोशिश यही है कि मैं थोड़ा सा ना अपनी स्किन को भी ठीक करूँ, अपने बालों को भी सही करूँ। तो मास्क मैंने ये बना लिया था, स्किन को ये बहुत अच्छा कर देता है, हाइड्रेटेड भी करता है, उसके अलावा स्किन में ना ग्लो आ जाता है। तो ये थी आज की वीडियो। अपना बहुत ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।